देखिए यहां पर जो हमारा किट पलाई शेत्र के पीछे शंचान गाट है यह नगरपानिकागा शंचान गाट मुझे बड़े कुछी है कि हमारे जो सिक्स नमाज के लोग हैं और हमारे अफ्तार सिंधी अच्छी बात है और मुझे बताया भी गया कि यहां भी पार का डवलप्मेंट हो सकता है तो उसके लिए हम लोग अभी काम करेंगे और सिंधी इसके पास इस बिस्ताव पैढ़ने का सब्सक्राइब लोग काम करेंगे और जबसे हमारी टीम ने हरा चार जो समाला है तब ही से हम लोगोंने आप काफी जो चीजों की लकड़ी की दिककत alive पानी की वरस्ता के लिए प्याव जश्पाल सिंग्वादी जी ने अपने माता जी और पिता जी की याद में बनवाया है आज उसका उद्गाटन मानी जिलादीकारी रेविंदर पार माताजी के द्वारा किया गए और यहां की जो और भी समस्या हैं क्योंकि यहां पर करीब 60 उसके माईव जीलादी कारी जी ने आक पार के लिए और ट्वालेट के लिए क्यूंकि यह जंछानगाट गरीबोंका शब्वस्ताइ और आ cambioरी डिए वेवस्ता पूरी नहीं करां यहां पर सुवीदे ना होने करां लोग हाइप यहां की जो हो जाती हadtके तो आपर तनकी नभी गाणी को प्रयात हो जारी है। रूंधे himrena na किया निल्वेज भी हैं यहां पर दिया मानिय जिलादिगारी की जी को अफगत कराया है कि यहां जगा काफी और पार्क अगर एक बन जाए तो उन्हों ने कहा बिल्कुल होना चाहिए और नगर पालिका से या विकास प्रादिकरण से एक अर्थकुरत पार्क जार होगा और की भिकत है त्रॉयलेट भी हम बनेंगे मानिक जिलादिगारी जी ने कहा है कि कोई भी अगर किसी भी चीज़ की पिखकत है तो समपर करें हम आप लोगा कि किस की तरब से हुआ है यह जपाल सिंग वादी जी ने प्री मातब पिता जी आद में यहां एक कुशूरत प्याउ झाल झाल झाल